ओम सिरी गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूग चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 जनवरी सुक्रवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में थुम रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगोस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन डासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढूंड सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के दरश्टी से भी निवेश करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेश का भी आज अवसर तलासें तथा निवेश करें जिससे आपको क्यामियाभी अच्छी प्राप्त हो और आर्थिक इस्तिती आपकी काफी मजबूट हो दोस्तो साथ इसाथ कोई अपरतियासित आयर या सायद विरासत आपका इंतजार कर रही है इस आयका अच्छे से प्रियोग करें जैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश से का इसपस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथी और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात्मक कारों के प्रिति आज आपका रुजान बढ़ेगा इस अवसर का आप लाब उठाएं और नए तरीके से काम करने का मौका हाथ से ना जाने दें अपनी रचनात्मक्ता से अपने घर को खूबसूरत बना सकते हैं अपनी कारेचमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कारेचेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनला भी आज आपको हो सकता हैं दोस्तों बात कर लेते हैं जबके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों घरेलू समस्याओं को दूर करने में ही आपका घरेलू विकास संभव हैं अन्यता परिसानिया बढ़ सकती हैं अपने आप पर भरोसा करें तथा अपने घर परिवार के सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावस्षक परि अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए ऐसे व्यक्ती के पास जाएं जिसे जरूत है जैसे आपके भाई बेहन माता-पिता या पडोसी उन्हें सांति प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आप से कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यतित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर रहा है आपको बेचेन करेगा दोस्तो कार रभार की आज अधिकता से जरूरी कामों को आज समय पर नहीं दे पाएंगे इसलिए किरोध की आज अधिकता रहेगी नकारातमक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइट के शिरेनी वाली हैं दोस्तो आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना होगा क्योंकि जरा सी भी बात बड़ी हो सकती है और उसका प्रभाब आपके प्रेम जीवन में नकारातमक रूप से आ सकता है आपकी प्रे आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन साबित होने वाला है, इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए, दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला है, दोस्तो आज वैवसाई के गतिविदियां सफल और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी, प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा, अनावाशक खर्च की भी अधित्ता रहेगी, जिस पर आपको कंट्रॉल करना पड़ेगा, साथी साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज अच्छी खुसकबरी आज आपको प्राप्त हो सकती है, साथी साथ जो लोग सरकारी छित्र में नौकरी करते हैं, उन्हें जल्द ही सरकारी वाहन अत्वा मकान का सुक मिल सकता है, आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सक ना कि दूसरों पर साथी साथ बेरोजगारों को भी रोजगार के ने अफसर आज प्राप्त होंगे वेपार धंदे में अच्छा लाब मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शावधन रहे दोस्तों बात कर लेती हैं जाब का वाला हैं दोस्तों आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्यां उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक हैं जिससे समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रोका जा सके शाफधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखेने के लिए आप रोजा ना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों आप बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद श्री लक्षमी नारायन के मंदिर में जाकर इत्रकादान करें या दोस्तो और अपनी मनो कामने मांगें या दोस्तो इस प्रिकार इत्रकादान करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प् पूर्ण होंगी और आपके सभी कारें बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तों मालक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जे मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद